तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज के क्वेश्चन आंसर सेशन को of the Hindu newspaper and Indian Express newspaper. आज के newspaper सेशन को शुरू करने से पहले मोसाद को 36 तोपों की सलामी। आप सबको खबर पता चली गई होगी कि किस तरीके से उन्होंने हेजबुल्लाह के टेररिस्ट ग्रुप के मेंबर्स के पेजर्स में कुछ ऐसी चीज़ इंस्टॉल करी जिससे वो at a time multiple explosions कर पाए उनके पेजर्स में और बहुत सारे टेररिस्ट को उन्होंने मार गिराया। It must be a lesson for our raw agency कि हम भी इन फ्यूचर हमारे देश के लिए जो टेररिस्ट घातक हैं उनके अगेंस्ट हम ऐसे एक्ट को परफॉर्म कर सकते हैं। तो चलिए खैर शुरू करते हैं आज के क्वेश्चन आंसर सेशन को। देखो अभी अगर मैं आपको एक news बोलूं जो इकोनॉमी पर्सपेक्टिव से सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वो है फेड रेट कट। आप में से हर कोई अभी अगर मैं इकोनॉमी पर्सपेक्टिव से बोलूं तो दो खबरों को बार-बार अलग-अलग जगह पढ़ रहे होंगे। एक है आईपीओ को लेके, या मैं कहूं स्टॉक मार्केट को लेके कि वो बहुत ज़्यादा बुलिश लग रहा है, या मैं कहूं बहुत सारे लोग स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट कर रहे हैं, या मैं कहूं ओवर फाइनेंशियलाइजेशन। ये टॉपिक्स आप अभी सुन रहे हो। इवन इकोनॉमिक सर्वे ने भी हमें ये बताया था कि Indian economy and specifically the stock market is over financialise, मतलब कि लोगों ने जो पैसा लगाया हुआ है स्टॉक मार्केट में वो बहुत ज़्यादा है हमारी फाइनेंशियल कंडीशन को देखते हुए उसके हिसाब से, इन प्रपोर्शन टू डैट। इसका मतलब ये है कि ये जो स्टॉक मार्केट है ये अब एक नया कसिनो बन चुका है। देखो स्टॉक मार्केट का जो ऑब्जेक्टिव होता है ना वो ये होता है कि एक कंपनी अपने बिजनेस को एक्सपांड करने के लिए लोगों से पैसा मांग रही है। लाइकवाइज वो लोग जिनके पास कुछ एक्स्ट्रा पैसा पड़ा है and they are looking for some investment opportunity, they invest in those particular companies that yes we believe in your idea and you will make profit, we have some spare money, keep this money with you, invest them, make profit and share with us. This is the whole concept of stock market. अब हो क्या रहा है कि बहुत सारे लोग कर्जा ले लेके स्टॉक मार्केट में भी पैसा लगा रहे हैं, और ऐसा मैं नहीं बोल रहा हूँ और ऐसे कोई भतोलेबाजी नहीं चल रही है, ये हमको डाटा सेट बताता है। डाटा सेट हमको ये बताता है कि लगभग 50% लोग, स्पेसिफिकली 48% people are below age 30। इसी के साथ 7 out of 10 members are making losses in the stock market, जो कि साफ तौर पे दर्शा रहा है कि।
कि ये सब होने के बाद भी अगर ओवर फाइनेंशियलाइजेशन की कंडीशन इंडिया फेस कर रहा है, डैट मीन कुछ तो गलत चल रहा है बॉस, ठीक है। खैर, क्या ये एग्जाम पर्सपेक्टिव से जो चीज़ मैंने आपको बताई ये इंपॉर्टेंट थी? जवाब है नहीं। बट इकोनॉमी को समझने के लिए आपको ये डाटा सेट समझाना ज़रूरी था कि ओवर फाइनेंशियलाइजेशन का मतलब होता क्या है और वो गलत क्यों है इंडिया के रिस्पेक्ट में, जहां आज हम खड़े हैं। और उसको मैं नहीं समझा पाता अगर मैं आपको ये चीज़ नहीं समझाता तो, ठीक है। पहली चीज़, आईपीओ क्या कॉन्सेप्ट इंपॉर्टेंट है? ऑफ कोर्स आईपीओ, एफपीओ ये क्या होते हैं आपको पता होना चाहिए। खैर, अब मैं आता हूं दूसरे मुद्दे पे। ये है पहला मुद्दा जिसको आप लंबे टाइम से सुन रहे हो इन द रिसेंट पास्ट। दूसरा मुद्दा है फेडरल रिजर्व जो रेट को कट करने वाला है। जैसा कि आप जानते हो कोविड पेंडेमिक के बाद में जो अमेरिका की सेंट्रल बैंक है उन्होंने बहुत ज़्यादा मनी सप्लाई को बढ़ाया, जैसा कि हर देश ने किया था। Even India has done this, due to which the money supply has increase in the market which led to the inflation. अब इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने के लिए उन्होंने कुछ टाइम पहले से अपने इंटरेस्ट रेट को हाइक करना शुरू किया। इंटरेस्ट रेट को जब उन्होंने हाइक करना शुरू किया तो मार्केट में एक मंदी जैसा माहौल बनने लगा, जो कि बन रहा है। तो अब ये जो फेडरल रिजर्व है वो अपने रेट को कट करने वाली है शायद, ठीक है। ये बिल्कुल वैसी बात है जैसे हमारे देश में जब मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी की मीटिंग होती है तो आकलन लगाए जाते हैं कि रेपो रेट कट करेंगे ये या रेपो रेट बढ़ाएंगे, इस तरीके के। तो यहाँ पे भी स्पेकुलेशंस लगाए जा रहे हैं। अब बिल्कुल जैसे हम रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के बारे में पढ़ते हैं, जब हम मनी एंड बैंकिंग मॉड्यूल के बारे में पढ़ते हैं, आप सब इंडियन इकोनॉमी के स्टूडेंट्स हो, आप जानते हो, जब हम मनी एंड बैंकिंग मॉड्यूल के बारे में पढ़ते हैं तो हम रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के मॉनेटरी स्टांस के बारे में पढ़ते हैं। We all have read about the hawkish monetary policy stance, accommodative, dovish etcetera. In these Reserve Bank of India's monetary policy stance, what we read that through these policy stance they have certain tools through which they can increase the money supply or decrease the money supply. बिल्कुल वैसे ही जैसे हमारी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया काम करती है, वैसे ही सेंट्रल बैंक अमेरिका की काम करती है। उनके पास भी ऐसे औजार, ऐसे टूल्स हैं, ठीक है। अब मुद्दे की बात यह है कि ये तो हो गई पूरी पिक्चर जो मैं आपको समझाना चाहता था। एग्जाम यूपीएससी क्या पूछती है? यूपीएससी यहां से आपसे पूछती है कि अगर, अगर ये फेड रेट कट हमें देखने को मिलता है या यूएस फेडरल रिजर्व अपने रेट्स को कट करती है तो इसका भारत पे क्या इंपैक्ट पड़ता है, ठीक है। इस पे मैं आपको मल्टीपल क्वेश्चंस बना के बता सकता हूं। जैसे वो आपसे पूछ लेंगे माइट बी पॉसिबल करेंसी पे क्या इंपैक्ट पड़ेगा, वो आपसे पूछ सकते हैं कि इंडिया के इंपोर्ट और एक्सपोर्ट पे क्या इंपैक्ट पड़ेगा, राइट। वो आपसे पूछ सकते हैं कि इससे हमारे देश में जो फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टर्स इन्वेस्ट करते हैं या एफआईआई जिनके भी नाम से आप उनको जानते हो, उस पर क्या इम्पैक्ट पड़ेगा। जो हमारे एक्सटर्नल कमर्शियल बोरोइंग है, जो हमारे कॉर्पोरेट प्लेयर बाहर से फंड लेते हैं, let's supposedly from the US, उस पर क्या इम्पैक्ट पड़ेगा। ये अलग-अलग तरीके के क्वेश्चंस यहाँ से बनते हैं, ठीक है। अब मुद्दा ये है कि इन क्वेश्चंस को सॉल्व किया कैसे जाए, राइट। बड़ा सिंपल सा जवाब है, अगर आप बेसिक्स को समझते हो तो इन हर क्वेश्चन का जवाब एक ही जवाब से निकलता है, और वो है मनी सप्लाई। अगर आपको इतनी बेसिक सी बात समझ में आती है कि यूएस फेडरल रिजर्व के रेट को कट करने से मनी सप्लाई वहां के मार्केट में बढ़ेगा, मतलब वहां के लोगों के पास पैसा बढ़ेगा, इसका मतलब वहां के लोग भारत में ज़्यादा निवेश करने में सक्षम हो जाएंगे। तो अब इसके क्या-क्या इंपैक्ट हो सकते हैं ये आप खुद सोच सकते हो। इसको आप ऐसे सोच सकते हो कि वहां के लोगों के पास ज़्यादा डॉलर आएंगे, वहां के लोगों के पास अगर ज़्यादा डॉलर आएंगे they will invest in the Indian market. Indian market में इन्वेस्ट करने के लिए they have to convert their dollars into Indian rupee, due to which the value of Indian rupee will get appreciated. इस तरीके से अगर आप एक सीक्वेंस बना के पढ़ोगे तो आप अपने आप चीज़ों को समझ जाओगे। अब अगर इंडियन रुपी की वैल्यू एप्रिशिएट होती है तो इंपोर्ट बढ़ेंगे या घटेंगे? बिल्कुल कॉमन सेंस का क्वेश्चन है। चलो ये लोग आप ये चीज़ आप लोग चैट सेक्शन में बताना, ठीक है। तो ये एक सीक्वेंस है जो आपको पढ़ना चाहिए। तो सारे इंडियन इकोनॉमी स्टूडेंट्स के लिए होमवर्क आ रहा है, लिखो। तो जिन भी लोगों ने अभी तक इंडियन इकोनॉमी कोर्स को कंप्लीट कर लिया है, नहीं करा तो आप करोगे, बट जिन्होंने भी कर लिया है, मैंने आपको मनी एंड बैंकिंग मॉड्यूल और फिनेंशियल मार्केट मॉड्यूल में इस पूरे सीक्वेंस को समझाया है, बहुत अलग-अलग तरीके से, बहुत सारी जगह समझाया है, ठीक है। ये एक ऐसा टिपिकल टॉपिक है जिसमें स्टूडेंट्स बहुत सारे चैलेंजेस फेस करते हैं, है ना। जैसे इसमें एक कंफ्यूजिंग क्वेश्चन बनता है, bond price, bond yield, bond का इंटरेस्ट रेट, इसको भी इससे कनेक्ट किया जा सकता है। हर चीज़ का सॉल्यूशन घूम फिर के मनी सप्लाई आएगा। अगर आपकी इस पे कमांड है तब आप इन क्वेश्चंस को कर पाओगे, इन चीज़ों को समझ पाओगे, और एल्स आपको ये सब प्रवचन लगेंगे। तो यहाँ पे बात चल रही है यूएस फेड टेपरिंग के बारे में, राइट। मतलब कि यूएस फेड, फेड रिजर्व ने अगर इंटरेस्ट रेट को बढ़ा दिया, हम बात कर रहे हैं रेट कम करने की, क्लियर। मैं जो भी इस चीज़ के बारे में आपको बताऊंगा इसका ठीक उल्टा होगा जिसके बारे में हम समझना चाहते हैं। मैं फिर रिपीट करता हूं, यहाँ पे हम लोगों ने जिस चीज़ के बारे में पढ़ा है, अभी मैं जिस चीज़ के बारे में आपको बताऊंगा उसका बिल्कुल उल्टा होगा जब फेड रेट कट होगा, क्योंकि यहाँ पे हम बात कर रहे हैं फेड रिजर्व जब ने जब अपने इंटरेस्ट रेट को हाइक किया, ठीक है, और हम आर्टिकल किस में पढ़ रहे हैं, फेड रेट कट किया, मतलब जब इंटरेस्ट रेट हाइक हुआ तो मनी सप्लाई कम होगा, मगर जो आर्टिकल है उसमें जब फेड रेट कट करेगा तो मनी सप्लाई बढ़ेगा, इसलिए हर चीज़ उल्टी होगी।
तो मैं आपको इसका उल्टी चीज़ बताता हूँ और इसकी आप सीधी चीज़ चैट सेक्शन में बताना। जैसे जब फेड रिजर्व इंटरेस्ट रेट को बढ़ाएगा तो यूएस बॉन्ड की यील्ड बढ़ जाएगी। यील्ड मतलब होता है रेट ऑफ रिटर्न, ठीक है। यहाँ पे जो यूएस फेडरल रिजर्व है वो लेस मनी इकोनॉमी में रोल डाउन करेगा। जो यूएस फेडरल रिजर्व है वो ट्रेजरी बॉन्ड्स को कम परचेस करेगा, या मैं कहूँ उसकी परचेस रिड्यूस हो जाएगी, ठीक है। तो ओवरऑल आपको एफपीआई आउटफ्लो होने को दिखेगा, क्योंकि अब उन लोगों को ज़्यादा मुनाफा होगा यूएस के मार्केट में इन्वेस्ट करके। तो आपको ये देखने को मिलता है कि जैसे ही US federal reserve interest rate को हाइक करती है, जब उन्होंने किया था, तो हमारी मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी का भी स्टांस जनरली ये रहता है कि हम भी अपने इंटरेस्ट रेट को बढ़ा देते हैं। ये जो मैंने आखिरी में कंक्लूजन दिया, ये एक सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट था। अब लेट सपोजिटली यूपीएससी आपसे एक ऐसा क्वेश्चन बना के पूछता है कि जो हमारे देश की मॉनेटरी पॉलिसी है, it is influenced by the US monetary policy. Yes, in some way और the other we will get influenced, right. अब यहाँ पे सॉवरेनिटी का कॉन्सेप्ट नहीं आएगा। मैं बताता हूँ आपको स्टूडेंट गलती कहाँ करता है। इकोनॉमी का जब क्वेश्चन आएगा तो वो ये सोचेगा कि यार मैंने तो पॉलिटी में सॉवरेनिटी पढ़ा है, सॉवरेनिटी में मैंने पढ़ा है कि हम अपने देश के डिसीजन खुद लेंगे, किसी के माई बाप में ताकत नहीं कि हमको कुछ समझा दे, तो वो हमारे इंटरेस्ट रेट को कैसे इम्पैक्ट करेंगे या इन्फ्लुएंस करेंगे। नहीं, ये तो हो ही नहीं सकता। समझो, वो हमें फोर्स नहीं कर रहे हैं कि आप अपने इंटरेस्ट रेट को चेंज करो अकॉर्डिंग टू अस, बट ये हमारे बेनिफिट में है। अगर हम नहीं चाहते कि हमारे देश से एफपीआई पैसा वापस ले जाएं तो हम उनके जैसे इंटरेस्ट रेट को सेट करते हैं ताकि जो प्रॉफिट उनको पहले हमारे देश में मिल रहा था उनसे ज़्यादा वो अभी भी मिले। समझ रहे हो बात को? इस तरीके से आपको कंपैरिजन फॉर्मेट में चीज़ों को पढ़ना पड़ेगा। अगर आप सिर्फ और सिर्फ एक छोटी-छोटी चीज़ों को उठा के डायरेक्टली पढ़ रहे हो, it won't help you in the exam, क्योंकि जब क्वेश्चन आएगा तो वो क्वेश्चन ईजी भी बहुत टफ बन जाता है जब आप एग्जाम हॉल में बैठे रहते हो, ठीक है। तो इकोनॉमी पढ़ने का ये एक तरीका होता है, इसको सीख लो बस। तो ये था अबाउट दिस पर्टिकुलर टॉपिक। आगे बढ़ने के पहले, जैसे कि आप में से बहुत से लोग मुझसे ये पूछते हैं कि अगर हमें आपके साथ मिल के प्रिपेयर करना है राउंड द ईयर, जिस तरीके से आप पढ़ाते हो हमें वो पढ़ाने का तरीका बहुत अच्छा लगता है, हमें बताओ कि हम आपसे कैसे जुड़ सकते हैं, कैसे हम इस स्ट्रेटिजी को फॉलो करके अपने कॉम्पिटिटर से ज़्यादा इफ़िशेंटली पढ़ाई करेंगे और कैसे कम टाइम में हम चीज़ों को समअप करेंगे और कैसे हम डेली बेसिस पे अपने नोट्स बनाएंगे भी और उन्हें अपडेट भी करेंगे। ये एक प्रोसेस क्या है जो आप हमसे फॉलो करवाने की कोशिश कर रहे हो, तो उनको मैं एक मिनट में जल्दी से इस पूरी प्रोसेस को समझा देता हूँ। देखो, ये जो पूरा खेल है, जितने भी आप माइंड मैप्स देख रहे हो या देखते हो, ये सारे एच डी माइंड मैप्स काम करते हैं as short notes for us, जिसे हम आखिरी टाइम के लिए डिज़ाइन करते हैं throughout the year daily basis पे।
ये जो एच डी माइंड मैप है, जब हम हर टॉपिक का एक बार क्रिएट करते हैं, जो क्रिएट किया जाता है अलग-अलग सोर्सेस से, जैसे अलग-अलग newspaper, the Hindu, Indian Express, Business Standard, PIB and also some magazines. एक बार एक टॉपिक का जब माइंड मैप क्रिएट हो जाता है और वो माइंड मैप इस तरीके से बनाया जाता है जिससे प्री के सारे सवाल हम हल कर पाएं और मेंस का एक बहुत प्यारा मॉडल आंसर हम लोग लिख पाएं, बस हमारा काम खत्म हो जाता है। एक बार अगर माइंड मैप बन गया, उसके बाद जब भी newspaper में वो आर्टिकल आता है, हम अपने माइंड मैप को खोलते हैं, उससे उसे कंपेयर करते हैं। अगर newspaper के आर्टिकल में कोई नई चीज़ या ऐसी चीज़ आई है जो हमारे माइंड मैप में नहीं है, कोई नई अपडेशन आई है, तो हम उसे वहाँ पे लिख लेते हैं छोटी सी लाइन में, और हमारा पूरा टॉपिक रिवाइज भी हो जाता है और अपडेट भी हो जाता है। newspaper का newspaper पढ़ना हो जाता है। और सिर्फ newspaper ही नहीं, भले ही वो पी टी थ्री सिक्सटी फाइव हो या भले ही वो मंथली मैगजीन हो, टॉपिक देखा, उसमें अपडेट किया और आगे बढ़े। इस तरीके से हम डेली बेसिस पे अपनी चीज़ों को अपडेट करते हैं और हमेशा हम प्री और मेंस के लिए तैयार रहते हैं। इसका फ़ायदा ये होता है कि हमें आखिरी टाइम पे जो बाकी एस्पिरेंट्स भागेंगे हमारे कॉम्पिटिटर इधर उधर, हमको कहीं भी नहीं भागना पड़ता। हम हर वक्त तैयार होते हैं एग्जाम को देने के लिए। तो ये जो स्मार्ट वर्क की स्ट्रेटिजी है, ये मैं आप लोगों के लिए मेहनत करके दे रहा हूँ, क्योंकि इसमें बहुत रिसर्च लगती है माइंड मैप्स को बनाने में, इसके इलेबोरेटिव वीडियोस डिलीवर करने में। आपका हार्डवर्क सिर्फ ये है कि आपको इन चीज़ों को फॉलो करना है। तो अब अगर आप इस चीज़ से जुड़ना चाहते हो तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा W W W dot Buddhi academy, B U double D H I A C A D E M Y academy dot in पे जाके आप कोर्सेज को एनरोल कर सकते हो। अब इस पूरी चीज़ को जानने समझने के लिए, ये देखने के लिए कि ये चीज़ आपके लिए बनी है या नहीं, मैं आप सबको एक चीज़ सजेस्ट करूंगा। Telegram Channel पे जाके देखो, जितने भी माइंड मैप्स हम लोगों ने बनाए हैं वो सब वहाँ पे अवेलेबल हैं। तो आप सब जाओ, Telegram Channel को खोलो, वहाँ पे माइंड मैप्स को देखो। अगर आपको लगता है कि ये स्ट्रेटेजी आपके लिए बनी है, आप आपके कॉम्पिटिटर को बीट कर सकते हो स्ट्रेटेजी को फॉलो करके, then do enroll in both the courses, that is Indian economy and current affair. You will be benefited a lot.
इसके बाद में जो नेक्स्ट आर्टिकल है वो बात कर रहा है डेथ पेनल्टी के बारे में। अब बहुत ध्यान से देखो, यहाँ पे ये गलती मत करना कि आप इस आर्टिकल को पढ़ने लग गए, it is of no mean. Exam perspective से एक भी चीज़ इंपॉर्टेंट नहीं मिलेगी, मैं बताता हूँ पहले कैसे। और यहीं पे मेजॉरिटी ऑफ द स्टूडेंट गलती करते हैं, पढ़ाने वाले भी पढ़ा रहे हैं, पढ़ने वाला भी आराम से पढ़ रहा है। देखो,
यहाँ पे बात क्या चल रही है डेथ पेनल्टी के बारे में, ठीक है। अब यहाँ पे कुछ Aparajita women and child West Bengal criminal law amendment bill 2024 के बारे में बात चल रही है। हम सब जानते हैं वेस्ट बंगाल गवर्नमेंट इस बिल को लेके आई है, इसमें बहुत सारे प्रोविजंस हैं, आरजीकर मेडिकल कॉलेज से ये मुद्दा जुड़ा हुआ है। अब यहीं पे पॉक्सो का आना तो तय था, prevention of children from sexual offences act 2012, ठीक है। अब मुद्दे की बात देखो, बहुत से स्टूडेंट्स हैं वो ये गलती करते हैं कि वेस्ट बंगाल स्टेट के इस बिल को पढ़ने लग जाते हैं, यूपीएससी पूछेगा ही नहीं, किसी भी स्टेट बिल के बारे में नहीं पूछता है। हाँ, अगर rape survivor, rape convicts, rape के किसी मेंस के क्वेश्चन को अगर आप अटेम्प्ट कर रहे हो तो सिर्फ इतनी बेसिक नॉलेज होना चाहिए कि इस स्टेट ने एक बहुत अच्छा बिल पारित किया है, ठीक है। फिर यहाँ पे देखो कुछ ग्लोबल डाटा दिया हुआ है, इस ग्लोबल डाटा को आप किसी भी एक या दो पॉइंट को अगर आपको अच्छे लगते हैं तो आप उठा सकते हो। मैं एग्जांपल देता हूँ, जैसे थ्री क्वार्टर ऑफ कंट्रीज जो हैं उन्होंने डेथ पेनल्टी को अबॉलिश कर दिया है, 112 कंट्री ने कंप्लीटली अबॉलिश कर दिया है death penalty in law for all crimes, 144 countries. ऐसे कुछ डाटा फैक्ट दिए हुए हैं, सब तो याद नहीं रख सकते, कोई भी एक या दो जो भी आपको अच्छा लगे, ठीक है। मगर हमारे लिए जो डाटा पॉइंट इंपॉर्टेंट है वो ये होना चाहिए कि 55 countries still retain the death penalty in law and practice, क्योंकि भारत ने भी रखा हुआ है, है ना। फिर वो बोलता है कि भूटान और Nepal are the only abolitionist for all crime, इन्होंने पूरी तरीके से अबॉलिश कर दिया है, ठीक है। और इन प्रैक्टिस में मालदीव और श्रीलंका, इंडिया अलॉन्ग विद अफगानिस्तान, ये आर द रिटेंशनिस्ट, मतलब हमने अभी भी डेथ पेनल्टी रखी हुई है, ठीक है। कोई भी दो फैक्ट पढ़ लिया हमने, ठीक है। अब मुद्दे की बात ये देख के बताओ मुझे कि ओवरऑल इस आर्टिकल में आपको लगा क्या, क्या समझ में आया अभी तक पढ़ के कि आपको यहाँ पे क्या चीज़ मिलेगी। आपको यहाँ पे बातें मिलेंगी डेथ पेनल्टी के बारे में कि अगर ऐसा रेयरेस्ट ऑफ रेयर क्राइम होता है या रेप होता है तो उसमें डेथ पेनल्टी मिलनी चाहिए या नहीं, या इस आर्टिकल में बात की जा रही होगी कि डेथ पेनल्टी सही है या गलत है, हमें रिटेंट करनी चाहिए, मतलब रखना चाहिए या उसे अबॉलिश कर देना चाहिए जैसा कुछ देशों ने किया है। ये कुछ बातें चल रही हैं, ठीक है। फिर जब आगे बढ़ोगे तो देखो यहाँ पे कुछ लिखा हुआ दिखेगा आपको, बीएनएस, न्याय संहिता, जिसको बनाया गया है आफ्टर रिप्लेसिंग आईपीसी, उसमें कुछ बातें बोली गई हैं, है ना, कि डेथ पेनल्टी किन किन केसेस में मिलेगी। वो एक अलग टॉपिक हो गया जहाँ पे भारतीय न्याय संहिता के बारे में हमको पढ़ना है कि उसमें कौन कौन से प्रोविजंस हैं और क्या चेंज हुए हैं, ठीक है। तो वो एक बड़ा मुद्दा है, उसको अभी साइड में रखते हैं, ठीक है।
मगर हाँ, यहाँ पे आप लोगों को जस्टिस वर्मा कमेटी के बारे में भी जानने को मिलेगा, है ना। बट ऑफकोर्स ये बात है, अगर रेप के बारे में बात हो रही है, निर्भया केस के टाइम पे सब जानते हैं जस्टिस वर्मा कमेटी बनी थी, ठीक है। फिर यहाँ पे कुछ भारी भरकम शब्द यूज हो रहे हैं, अबॉलिशनिस्ट, फेमिनिस्ट मूवमेंट, इस टाइप की बातें, है ना, जिसमें अगर मैं आपको समझाने जाऊँ तो बहुत बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स चीज़ें हो जाएंगी कि डेथ पेनल्टी के अलग-अलग ऐसे फीचर्स बताए हुए हैं, इस देश ने ऐसा किया हुआ है, ये सब बातें। बट एक बार ये सोच के देखो कि इतनी सारी चीज़ें आप पढ़ रहे हो, मगर यूपीएससी क्या पूछेगी और क्या पूछा हुआ है उसने प्रीवियस ईयर में। वो आपसे ये पूछेगी कि ये जो डेथ पेनल्टी है इसको एथिकल पर्सपेक्टिव से देख के बताओ कि इसे रखना चाहिए, अबॉलिश करना चाहिए, ये क्वेश्चन आएगा। या वो आपसे ये पूछेंगे कि ये जो डेथ पेनल्टी है क्या ये एक्चुअली में फ्रूटफुल है क्राइम को रोकने में, जैसे कि rarest of the rare case में हमारी सुप्रीम कोर्ट ने जजमेंट्स दिए डेथ पेनल्टी के रेप कन्विक्ट्स को। एक ये क्वेश्चन आ सकता है। आपसे पूछा जा सकता है कि डेथ पेनल्टी इंडिया के रिस्पेक्ट में कितनी ज़्यादा फ्रूटफुल रही, या इसमें क्या चीज़ें चेंज करने की ज़रूरत है, या कैसे जो भारतीय न्याय संहिता जो नए हमने रिप्लेस किए हैं, नए कानून बनाए, वो कैसे इसमें चेंजेस लेके आ रही है। कुछ इस टाइप के क्वेश्चंस हमको फ्रेम होते हुए दिख रहे हैं, ठीक है। तो अब इस टॉपिक को पढ़ने का सही तरीका होना क्या चाहिए, आप खुद ये चीज़ सोचो, वो होना चाहिए डेथ पेनल्टी के बारे में जानना। तो अब आप ये खुद सोच के देखो कि अगर आपको इस आर्टिकल में से कोई चीज़ उठानी है, वो तो बात की बात है कि ये जो एबॉलिशनिस्ट फेमिनिस्ट मूवमेंट ये क्या होता है, है ना, और जितने भी तरीके के मैंने आपको क्वेश्चंस बताए, इन सब के पहले आपको आनी चाहिए पहले एक बेसिक चीज़ जो आपका फाउंडेशन बनाएगी, और उस फाउंडेशन पे आपको एक दो पॉइंट इधर उधर करके अपने आंसर को लिखना है। बस इतना ही एक स्टूडेंट कर सकता है। तो सबसे पहले आपको कमांड करनी पड़ेगी कैपिटल पनिशमेंट के प्रोग्राम, प्रोग्राम, कैपिटल पनिशमेंट के टॉपिक पे। अब कैपिटल पनिशमेंट में आपको सबसे पहले क्या लिखना चाहिए कि कैपिटल पनिशमेंट को डिफाइन कैसे करते हैं, है ना। फिर यहाँ पे कॉन्सेप्ट आएंगे due process of law, procedure established by law, क्या आप इनके बीच में डिफरेंस जानते हो, ठीक है। फिर आपको ये पता होना चाहिए कि हमारे देश में ऐसे कौन-कौन से कानून हैं जिसमें डेथ पेनल्टी के प्रोविजंस हैं, वरना लिखोगे क्या वहां पे, वहां पे ये चीज़ लिखनी पड़ेगी आपको, ठीक है। फिर आपको ये बताना पड़ेगा कि हमारे देश में जस्टिस, या हमारे देश में नहीं, जस्टिस के प्रिंसिपल्स क्या-क्या होते हैं। मतलब किसी व्यक्ति को आप सुधारने के लिए उसको कैपिटल पनिशमेंट देते हो, या उसने जो क्राइम किया है उसको उसकी सजा मिलनी चाहिए इक्वली, बराबर उसके लिए सजा दी जाती है, जिसको टेक्निकल टर्म में रिपेरेशन, रिफॉर्मेशन, रेट्रीब्यूशन कहते हैं, जो जस्टिस के प्रिंसिपल्स होते हैं। ये आपको पता होने चाहिए, ठीक है। आपको पता होना चाहिए रिमार्केबल सुप्रीम कोर्ट जजमेंट जहाँ पे सुप्रीम कोर्ट ने डेथ पेनल्टी दी, रेयरेस्ट ऑफ द रेयर बोला था, Bachan Singh versus state of union, ऐसे कोई भी एक या दो केस जो आप अब कोट करोगे। और फाइनली कैपिटल पनिशमेंट के आर्ग्यूमेंट्स फॉर और अगेंस्ट, ठीक है। फिर मर्सी पिटीशन लगा दी जाती है कन्विक्ट्स के द्वारा, उसके बारे में आपको पता होना चाहिए। बस कम से कम पहले इतनी चीज़ को प्रिपेयर करो। अगर आपकी इतनी चीज़ प्रिपेयर हो गई एक बार, और जब आप किसी एक ऐसे आर्टिकल को पढ़ रहे हो जो डेथ पेनल्टी की बात कर रहा है, तो आप खुद सोच के देखो कि जब आपका पूरा फाउंडेशन तैयार है कि हाँ जस्टिस इसलिए दिया जाता है, डेथ पेनल्टी सुप्रीम कोर्ट ने अलग-अलग जगह ये बोला है जजमेंट्स में, डेथ पेनल्टी की डेफिनेशन ये होती है, इसके प्रॉज और कॉन्स ये होते हैं। उसके बाद सोचो कि ये सारी चीज़ें जो हैं वो आप अप्लाई कर पाओगे आराम से या नहीं, वो आप कर पाओगे। तो सबसे पहले आज होमवर्क करो कि कैपिटल पनिशमेंट के टॉपिक को current affairs कोर्स खोल के इंडियन पॉलिटी में जाके कवर कर लो, ठीक है। चलो चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक पे। अब देखो नेक्स्ट टॉपिक अपने आप में बहुत ईजी है। नेक्स्ट टॉपिक क्या बात कर रहा है, demographic advantage, Indian economy's sweet spot. अब मुझे एक बार सोच के बताओ कि अगर डेमोग्राफी के बारे में कोई भी हेडलाइन दिखी तो एक स्टूडेंट को क्या सोचना चाहिए? उस स्टूडेंट को सोचना चाहिए कि यार डेमोग्राफी के बारे में भारत के लिए इसलिए बात चलती है क्योंकि हम डेमोग्राफिक एडवांटेज पे हैं, क्योंकि हमारा जो देश में डेमोग्राफिक डिविडेंड है वो बहुत ज़्यादा है, जिसमें डेमोग्राफी का मतलब होता है 15 से 59, अलग-अलग जगह 64 भी लेते हैं, ठीक है, मतलब वर्किंग एज पॉपुलेशन। फिर इसी को डेमोग्राफी हमारी जो है वो बैकफायर कर रही है क्योंकि इनफ एम्प्लॉयमेंट हम अपॉर्चुनिटीज़ को जनरेट नहीं कर पा रहे। यही डाटा फैक्ट कई बार हमें international labour organisation, world bank, IMF ने बताया है, ठीक है, जिसमें सबसे इंपॉर्टेंट लेबर के लिए संस्था है आईएलओ, ठीक है, जो कि यूनाइटेड नेशन की स्पेशलाइज एजेंसी है, ठीक है। ये भी बेसिक फैक्ट पता होने चाहिए। फिर आपको ये पता होना चाहिए कि यार मैं डेमोग्राफिक डिविडेंड के बारे में इतना इलेबोरेटली क्यों पढ़ रहा हूँ, मतलब इसका फ़ायदा क्या है। तो हमें तुरंत याद आएगा कि हाँ यार यूपीएससी ने ना मेंस में हमसे क्वेश्चंस पूछे हुए हैं डेमोग्राफिक डिविडेंड पे, है ना। कौन से क्वेश्चन पूछे हैं देखते हैं। जैसे मेंस 2016 में क्वेश्चन पूछा था कि डेमोग्राफिक डिविडेंड जो है भारत का, it will remain only theoretical unless our man power becomes more educated. मतलब कि जब तक स्किल, उनमें क्रिएटिविटी, उनको एजुकेट नहीं करोगे, जब तक ये जो डेमोग्राफिक डिविडेंड को आप चेरिश कर रहे हो ना, ये एक सपना ही रहेगा या थ्योरी में ही रहेगा।
इस पे लाइट डालते हुए ऐसे मेजर्स बताओ जो सरकार ने लिए जिससे हम कैपेसिटी को डेवलप कर रहे हैं, उनको प्रोडक्टिव और एम्प्लॉयबल बना रहे हैं। बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है। अब इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए आप लोगों को सिर्फ एक या दो फैक्ट पता होने चाहिए जिससे आप स्टार्ट करोगे। आपको जैसे यहाँ पे मैंने एक कोटेशन दिया है, economic growth potential that can result from shift in population age structure, एक कोट पता होना चाहिए और बाकी उसकी बॉडी आएगी, डेट्स इट। ठीक है, एक और क्वेश्चन देखो जो 2014 में पूछा था, डेमोग्राफिक डिविडेंड है और एम्प्लॉयबिलिटी है, मतलब डेमोग्राफिक डिविडेंड और एम्प्लॉयबिलिटी, इन दो कीवर्ड पे अलग-अलग तरीके के क्वेश्चंस बन रहे हैं। एक चीज हमको समझ में आ गई, ठीक है। तो अब हमारा क्या दायित्व है? अब हमारा दायित्व ये है, और भी और क्वेश्चन दिखा सकता हूं मैं, है ना, फ्यूचर में भी और भी पूछे हुए हैं। देखो यहाँ पे हम लोगों ने सारे क्वेश्चन सॉल्व किए हुए हैं डेमोग्राफी पे यूपीएससी मेंस के। तो यहाँ पे हमारा दायित्व क्या बनता है? वो बनता है कि हम हमारे डेमोग्राफिक डिविडेंड को पढ़ें, ठीक है, जहाँ पे हमको बेसिक कुछ चीज़ें जैसे डेमोग्राफी क्या होती है, डेमोग्राफिक साइकिल क्या होती है, डेमोग्राफिक डिविडेंड क्या होता है, अगर ये बातें पता हैं, सारी चीज़ें मैं मान के चल रहा हूँ। अब इन सारी बातों को जिसने पढ़ रखा है, अब वो इस आर्टिकल को पढ़ो मेरे साथ, कितनी देर लगेगी देखते हैं। इंडिया जो है इकोनॉमिक जायंट बन रहा है, गिग, ओ सॉरी गिग नहीं, big, big economy, world's world's fastest growing big economy है, करंटली फिफ्थ लार्जेस्ट है, है ना। किसको सरपास किया हमने, चैट सेक्शन में बताओ जरा नीचे जल्दी से, ठीक है। मेजर फैक्टर प्रोपेलिंग डेमोग्राफी होती है, मीडियन एज हमारी 28 साल है, 63% पॉपुलेशन वर्किंग एज है हमारी, आईएलओ, समझ गए। Continue with the reform agenda, first and foremost क्या नीड है कि ऑनगोइंग रिफॉर्म्स एजेंडा जो है हमें उसे मेंटेन करना है, इफ नॉट एक्सेलरेट, बढ़ा नहीं पा रहे हो तो मेंटेन तो करो, अपॉर्चुनिटीज़ क्रिएट करो लोगों के लिए। बजट स्पीच में बहुत सारी स्कीम्स हमारी सरकार लेके आई थी, पढ़ी है ना हमने अभी, कि जो एमएनसी लोगों को काम देगी, जिसको काम मिलेगा उसको भी इंसेंटिव मिलेगा, एमएनसी को भी इंसेंटिव मिलेगा। एक बता रहा हूँ, ऐसी बहुत सारी हमने पढ़ी, ठीक है। फिर यहाँ पे ईज ऑफ डूइंग बिजनेस की बात चल रही है, जिसके कारण से एम्प्लॉयमेंट जनरेट होगा। इकोनॉमिक सर्वे का कोटेशन दिया है कि टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट जब होता है तो उससे capital to output ratio decline होता है, ये एक टेक्निकल चीज़ है। कैपिटल टू आउटपुट रेशियो क्या होता है ये आपको पता होना चाहिए, है ना। और वो डिक्लाइन कब होता है, जब टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट होता है क्या, क्यों? क्योंकि नई मशीन आएगी, कॉमन सेंस, ठीक है। फिर सिक्सटीन फाइनेंस कमीशन की बात चल रही है, है ना। अब देखो, एक स्टूडेंट जब टॉपर की नज़र से पढ़ता है ना तो कैसे चीज़ों को पढ़ता है। अब ऐसा नहीं कि सिक्सटीन फाइनेंस कमीशन इतनी देर में तुरंत दिमाग में आ जाना चाहिए। फिफ्टींथ में टर्म्स ऑफ रेफरेंस क्या था, almost same terms of reference sixteen finance commission में, फिफ्टीन पे ऑलरेडी यूपीएससी ने 2024 में प्रीलिम्स में क्वेश्चन पूछा है टर्म्स ऑफ रेफरेंस में, तो सिक्सटीन पे भी पूछ सकती, वो भी मेरे को पढ़ना है। ये चीज़ें ना लिंकेज होना चाहिए, ठीक है। खैर, फिर वो बोल रहा है कि एमएसएमई बैकबोन है एम्प्लॉयमेंट के लिए, इसमें हमको काम करना चाहिए, लेबर इंटेंसिव सेक्टर है, ठीक है। फिर वो यहाँ पे सेंटर के एफर्ट बोल रहा है, untenable 45% workforce to be employed in the agriculture sector. वो बता रहा है कि प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शरी में कितने लोग एम्प्लॉयड और कितना जीडीपी वहाँ से कंट्रीब्यूट होता है, सब जानते हैं जो इकोनॉमी पढ़ता है। स्किलिंग कंटिन्यूस प्रोसेस है, हमें करते रहना चाहिए। फिर वो बता रहा है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, मशीन लर्निंग का क्या महत्व है, रिपीटेटिव टास्क में वो जॉब को ख़त्म कर देगा, ठीक है। फिर वो कुछ डाटा फैक्ट बता रहा है, नासकॉम वासकॉम के हमको मतलब नहीं है। न्यू एजुकेशन पॉलिसी में बता रहा है कि स्किल फाउंडेशन लेवल पे हम कैसे प्रोवाइड करेंगे, जिसके थ्रू कॉग्निटिव स्किल और क्रिटिकल थिंकिंग हम डेवलप कर रहे हैं बच्चों में। बात खत्म। मुझे सिर्फ एक बार सोच के बताओ कि इस पूरे आर्टिकल को जिस स्टूडेंट ने डेमोग्राफी डिविडेंड के स्टैटिक को पढ़ा है, इस आर्टिकल को ख़त्म करने में उसे कितनी देर लगी? हार्डली पाँच मिनट, हार्डली, ठीक है। इस तरीके से आप अपने टाइम को भी बचाओ, अपनी एनर्जी को भी बचाओ और अपने कॉम्पिटिटर से एक एज लो जो आपको कई गुना ज़्यादा निकाल देगा आगे सिर्फ कुछ महीनों में, ठीक है। तो पढ़ने का तरीका यही रखो। That's it from my side for today's question answer session. We'll meet you soon. Till then, keep shining. Have a good day.